अब बनाने जा रहे हैं लोकी का हल्वा हमने एक लोकी लिया हुआ है और इस लोकी को हमने ग्राइन करके इस तरह के सामें तर्दू करें यह देखिए लोकी का पानी थोरा से इसमें जल चुका है अब हम इसमें इस स्टेज पेस में हम यह फ्रेश मलाई को एड़ कर देंगे इस इसमें एक खुए का काम करेगी और इसका टेस्ट इसका पुफ़क ही अच्छा इससे आता है यह अमने एक कटोड़ी मलाई इसमें एड़ कर दी कि यह बढ़िये है यह हमारे मलाई जो है यह मगभड तयाना ने हो रही है अब हम इसमें चिनी को एड़ कर देंगे छीन Хорошо अब आपने टेस्ट के साब से कम नीठी लग सकते हैं वैसे 6 चमच चीनी से बूगल परफेक्ट हलवा तयार हो जाता है यह देगे हम इसमें पास 6 चमच शकरजीनी डाली है और इसको हमें चलाया है अब इस दिये देगे जीनी आज पर हमें पगाना है पर इसमें नीजे से जलने का डर रहेगा फ्रेश मराई है और बहुत जली चुपक जाती है यह देखे इस तरीके से हम इसको अच्छा से भंने के लिए चोड़ देंगे और इसको पका के तो यह देखे इदेखे यह आपका पानी इसमें शकर ने पानी छोड़ दिया है खत प अगर आप घी नहीं डालना चाहते है तो नहीं डाली है वह फ्रेश मलाई है वह भी अपना घी छोड़ती है उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आजाता है यह यह हमारा हला हल्वा लगपक तयार हो तो आप असले पार्शमें पर इस कॉर्भून लेंगे और यह तयार होग है या यह देखे इस के सब्सक्राइ यह कमाने खोड़ी है रिवां जना देग लोगवां तयार हो गया वार मेली इस मेर इस इसमें काजु की दूस्ति आरा shift नहीं काजु को लिए बन कर देगे और यह pressured क्रेड़ी होगिर अजर आपको में रेसिपी पसंदाइए तो प्रीज आपको से लाइक किजिए शेयर गीजिए और सबस्क्राइब किजिए थैंक्यू